नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RKTRADING। दोस्तों तारीख है आज 14 मई 2020 और यहां पर अपना स्टॉक PERFORMANCE REVIEW लेकर हाजिर हूं। जो छः स्टॉक्स मैं प्रोवाइड करता हूं उस छः में से किस स्टॉक ने आपको टारगेट दिया, किसमें स्टॉप लॉस हिट हुआ, इन सब चीज़ों को यहाँ पे देखेंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिएगा। देखिए सबसे पहला स्टॉक दिया था जील का, और जील को जो है हम लोगों को बाय करना था 169 के ऊपर। 169 के ऊपर गया नहीं तो बाय ऑर्डर ट्रिगर नहीं हुआ। 163 के नीचे सेल करना था, तो आप देखिए जील 163 के नीचे आपको जील का जो लेवल कहाँ पे मैच हुआ है वहाँ इस कैंडल पे आपको सेल ऑर्डर ट्रिगर हो गया जील में। स्टॉप लॉस 165 का था तो बच गया हमारा स्टॉप लॉस। पहला टारगेट जो था 161 का था, वो आपको यहाँ कहीं पे 161 का टारगेट अचीव हो गया। सेकेंड टारगेट था 159 का, वो यहाँ पे आपको यहाँ पे अचीव हो गया। और ये सेल का लेवल है 163 यहाँ पे ना, और वन टारगेट 161 का पहला टारगेट, दूसरा 159 का भी मिल गया, और तीसरा टारगेट था 157 का, तो वो टारगेट भी दोस्तों डन हो गया जील में। आप मुझे इंपॉर्ट फीडबैक नहीं देते हैं दोस्तों, आप लोग इसका फीडबैक भी दिया कीजिए तो मज़ा आता है, इसमें आपने प्रॉफिट बनाया या नहीं बनाया। तो जील में आपने पूरा सेल साइड में प्रॉफिट बनाया दोस्तों, एंजॉय करिए। दूसरा स्टॉक दिया था सन फार्मा का, तो चलिए सन फार्मा को देखते हैं। पहले स्टॉक देना एक दिन पहले, फिर उसका PERFORMANCE REVIEW करना, तो दोस्तों मेहनत तो लगता ही है ना। <clears throat> तो सन फार्मा को बाय करना था 456 के ऊपर। देखिए 456 के ऊपर ये पहली कैंडल इग्नोर कर दें अगर हम लोग, तो सेकेंड कैंडल से 456 के ऊपर यहाँ से निकला, पहले कैंडल तो इग्नोर ही करते, 456 यहाँ पे आपने लिया और इस कंडीशन में टारगेट था 460 का, जो नहीं जा पाया, नीचे की साइड में आके हमारा स्टॉप लॉस काट गया। तो हमें सन फार्मा में क्या हो गया, हमने लॉस बुक कर लिया, लॉस सन फार्मा में हमने लॉस बुक कर लिया और जील में पूरा प्रॉफिट लिया। चलिए, हालांकि बाद में गया, अगर किसी ने दोबारा लिया होगा तो जबरदस्त प्रॉफिट बनाया होगा, खैर कोई बात नहीं, चला गया तो चला गया, अब लॉस हो गया तो हो गया। तीसरा स्टॉक जो दिया था भारती एयरटेल का, तो चलिए भारती एयरटेल को भी देख ले दोस्तों। भारती एयरटेल बाय करना था 560 के ऊपर भारती एयरटेल को। देखिए ये पहली कैंडल इग्नोर किया, 560 के ऊपर बाय करना था, तो 560 के ऊपर तो वो गया ही नहीं। उसके बाद सेल करना था पाँच सौ उनचास के नीचे, तो पाँच सौ उनचास के नीचे देखिए इस कैंडल ने आपका ऑर्डर ट्रिगर किया है ना, यहाँ पे ऑर्डर ट्रिगर हो गया। इस कैंडल में पहला टारगेट था इस कंडीशन में 545 का, वो अचीव हो गया यहाँ पे। दूसरा टारगेट था दोस्तों 541 का, वो अचीव हो गया। और तीसरा टारगेट था दोस्तों 537 का, तो पूरा का पूरा स्टॉक ने लो लगा दिया 537 का, यानी ऑल टारगेट भारती एयरटेल में भी आपने बुक कर लिया, जबरदस्त। चलिए चौथा स्टॉक जो दिया था वो था एक्सिस बैंक का। एक्सिस बैंक को भी चेक कर लेते हैं और एक्सिस बैंक के चार्ट खुल गए आपके सामने। एक्सिस बैंक को बाय करना था 417 के ऊपर, ये गिर गया ऐसा नीचे, तो फिर वो 417 के ऊपर गया ही नहीं। सेल करना था 410 के नीचे, देखिए 410 यहाँ से आपको मौका मिला होगा यहाँ कहीं पे, यहाँ पे अगर आपने 410 के नीचे सेल किया तो पहला टारगेट 406 का वो मिल गया, दूसरा टारगेट था 402 का वो भी मिल गया 402 का, तीसरा टारगेट था तीन सौ अंठानवे का, तो स्टॉक ने तीन सौ अंठानवे तक का भी लो लगा दिया, यानी कि ऑल टारगेट एक्सिस बैंक में भी आपने डन कर लिया। ठीक है, ऑल टारगेट डन हो गया। चलिए बहुत अच्छा प्रॉफिट आपने बनाया। अब पांचवा स्टॉक था लार्सन एंड टुब्रो का, एल एन टी का। तो चलिए एल एन टी का चार्ट आठ सौ इकहत्तर के ऊपर बाय करना था, पहली कैंडल इग्नोर किया, आठ सौ इकहत्तर के ऊपर गया नहीं तो बाय ऑर्डर छोड़ देंगे। आठ सौ इक्यावन के नीचे सेल करना था। देखिए ये नीचे से ऊपर जा रहा है, उस वक्त सेल नहीं होता है, ऊपर से नीचे आते वक्त सेल किया जाता है। तो आठ सौ इक्यावन आपने यहाँ पे सेल किया होगा, है ना, आठ सौ इक्यावन इस कैंडल पे सेल हुआ होगा, ऊपर से नीचे आते वक्त सेल, ऊपर से नीचे आते वक्त किया जाता है। पहला टारगेट 845 का था जो आपको यहाँ पे अचीव हो गया, लो लगाया है 842 तक का, 841 तक का। हमारा टारगेट सेकेंड टारगेट था आठ सौ उनचालीस, यानी लगभग लगभग दो टारगेट तो नहीं दे पाया, दो रुपये से बच गया, एक टारगेट तो दे ही दिया, तो हम इसको प्रॉफिट में लिखेंगे कि एक टारगेट आपको बाय साइड में दिया, आ, सेल साइड में दिया। वापस देखिए आठ सौ इकहत्तर के ऊपर अगर किसी ने बाय साइड के लिए सोचा होगा आठ सौ इकहत्तर के ऊपर, तो ये लगभग कितने बजे ट्रिगर किया है, ये ट्रिगर किया दो बज के पचपन मिनट पे, लेकिन उसके बाद वो फिर नीचे आ गया तो हमारा स्टॉप लॉस कट गया होगा, इसलिए इधर जो प्रॉफिट किया इधर हमारा लॉस हो गया, ये हिसाब किताब हुआ हमारा। अब चलिए टीसीएस में आते हैं। टीसीएस का जो लेवल था वो चौदह उन्नीस सौ अंठावन के ऊपर बाय करना था, उन्नीस सौ अंठावन के ऊपर गया ही नहीं, सेल करना था उन्नीस सौ चौंतीस के नीचे, तो देखिए इक्कीस चौंतीस के नीचे सेल करना था, यहाँ थर्टी फोर के नीचे, स्टॉक इतना नीचे है, इसमें तो ऑर्डर ही नहीं बनेगा ना, ट्रेड लेने का मौका ही नहीं मिलेगा। हालांकि किसी ने अगर बहादुर कोई व्यक्ति अगर सेल किया होगा तो ज़बरदस्त मूवमेंट मिला होगा, लेकिन मेरे हिसाब से इसमें नो ट्रेड बनेगा क्योंकि लेवल ही नहीं आया सेल का। तो जो छः स्टॉक था जील में प्रॉफिट कमाया, पहले लॉस जो हुआ, लॉस हुआ है आपको आ, सन फार्मा में, अब प्रॉफिट हुआ जील में, भारती एयरटेल में, एक्सिस बैंक में, लार्सन में और टीसीएस में तो ट्रेड ही नहीं बना। तो दोस्तों ये था मेरा अपना स्टॉक PERFORMANCE REVIEW, और वीडियो एनालिसिस पसंद आए और ये ईमानदारी से क्या हुआ लगे स्टॉक PERFORMANCE REVIEW तो जरूर वीडियो में कमेंट सेक्शन में बताइए, मुझे अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक दीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद।